सर मेरा कुशन यह है कि मैं कोई रिलेशन्शिप में हूँ और मेरे पास है कोई और फिर से होने के बाद ही मुझे वही चीज मतलब दूसरे से अगर आ रहा है तो इस यह क्या माइंड और यह सर यह जो मैं कुशन पूछ रहा हूं यह हर बंदे हर के अंदर है लेकिन कोई कोई लड़की जा रहे है उसको देख रहे है मतला हमारे पास है सब कुछ फिर भी हम देख रहे है यह थिंकिंग मुझे आप से पूछनी थी कि ऐसा क्यों लोग करते है इन्होंने बड़ा अच्छा सवाल पूछा है लेकिन मैं जवाब देने से पहले आप से पूछना चाह नहीं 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 वो मेरा सब फिक्स है लेकिन मैं क्या है जब मैं मतलब मैं अभी सेडियस कौलिफाइड हूँ और मेरी नॉवंबर में ज्वाइनिंग है और मैं सिर्फ कुछन इसलिए कर रहा हूं क्यूंकि मैं जब जाता हूं या बस से जाओं मैं देखता हूं मैं कि लोगों के अंदर एक चीज आनी चाहिए कि यार हम जब किसी की बेहनों को या माताओं को देख रहे हैं गलत थिंकिंग रख रहे हैं तयार हमारी भी तो है यार यापने बहुत अच्छा किया क्या है कि अब आपकी जैसे फ्यूचर में शादी होने वाली है तो आपने खु उनकी ही नजर गंडी है मैं बता क्या रहा हूं इतना बेकूब मत समझो मुझे मैं समझ गया हूं आप क्या कह रहे हो और कि स्काइंपंट से क्या बोल रहे हो अब मैं उसका जवाब देता हूं लेकिन बेई सबस्क्राइब तो बात करते हैं कि यह क्या होता है, क्यों होता है, तो आप ऐसा कुछ नहीं करते हैं, मैं बोल रहा हूँ, मतलब जिससे भी आपकी शादी होने वाली हैं, मैं उनको बोल रहा हूँ, यह बहुत अच्छे इंसान है, यह ऐसा कुछ नहीं करते हैं, यह तो हम ही बुरे हैं सारे होना चाहिए हमें यह मिल जाए हमें वो मिल जाए मतलब हर एक के माइंड में परफेक्ट लाइफ की एक डेफिनिशन है जिसमें कुछ चीजें हैं कुछ लोग है और हमें यह लगता है कि अगर ऐसा हो गया तो मेरी लाइफ बहुत बढ़िया हो जाएगी यह गलत फहिमी हर इ लाइफ में वो सब नहीं मिला होता है जैसा हम सोच रहे होते हैं जब वो सब कुछ मिल जाता है तो ऐसा तो है नहीं कि आप आखे बंद करके बैठ गए हो क्या मिल गया फॉर एक्जामपल मतलब जब तक आपकी कोई गल्फरिंड नहीं है तब तक ऐसा लग रहा है कि औरे तो उस relationship के सारे positive aspects तो चाहिए नेगटिव नहीं चाहिए बट life क्या है यह पूरो का पूरो आपको package देती है जैसे बोलते हैं package कि आपका package क्या है तो मैं आपको पताता हूँ actual में आपका package क्या है वो नहीं है जो आप समझते हो कि मेरा package 5 लाग है 10 लाग है अरे नहीं आपक package यह है कि अगर कोई company आपको 5 लाग रुपए दे रही है तो उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़े आ जाती है जो terms and conditions में नहीं लिखी होती है वो क्या है कि उस office में politics भी होगी power game भी होगी अब वहाँ पे आपको देखना होगा diplomatically आप कैसे खेलोगे अगर चुप रहे गए तो आपको अपने फाइदे के लिए यूज़ करने लग जाएंगे और उनके मूपे कुछ जादा ही उल्टा सीधा बोल दिया तो आपको भार कर देंगे उस office में जहां पर आप काम कर रहे हो आपे groups बने होए होंगे किसी एक group में आप जाओगे तो आप चाहते हो कि मैं सब group का पार्ट हो जाओं तो दूसरे group से आपकी अपने अभी लडाई हो गई जैसे colony में अगर दो group बने हुए है तो जहां आपने किसी एक को दोस्त बनाया चाहे वो आपको इंसान पसंद है लेकिन वो एक group का पार्ट है तो दूसरे group से अपने आप ही आपकी दुश्मनी हो गई इसको life बोलते हैं बट हम क्या है life को एजल्टेज नहीं देखते हैं हम life को अपने thought के थूरू देखते हैं अपने beliefs के थूरू देखते हैं जैसे बोलते नहीं है कि दूसरे की थाली में घी सबको ज्यादा लगता है बड़ी गहरी बात है अगर आप द्याद से समझोगे तो यही बात से related है जो बात आप पूछ रहे हो आप सोच रहे थे कि भई मेरी एक अच्छी लड़की से शादी हो जाए तो आपके मैंड में एक अच्छी लड़की की definition है कोई भी यह तो नहीं बोलता ना मेरे गंदी लड़की से शादी हो जाए तो अच्छा लड़का अच्छी जॉब, अच्छा बिजनस, अच्छे लोग, अच्छी जिंदगी, यह सब सिर्फ आपके माइंड में है, एक्चुल में ऐसा कुछ नहीं है, आपके माइंड में कुछ आइडल कॉंसेप्स बने हुए है, कि ऐसा होना चाहिए, कि अगर मेरी शादी हो गई है, तो मैं मन में कोई भी थॉट नहीं आना चाहिए, किसी और के बारे में कोई थॉट नहीं आना चाहिए, यह है एक आइडल सिनारियो, जो आपके माइंड में है, रियालिटी क्या है, ऐसा प्राक्टिकली नहीं होता है, यह जो प्रकृती है, यह जो नेचर है, उसने हम लोगों को और किस स्पेस में रह रहे हो मतलब कि अगर हम कुछ हजार साल पीछे चले जाए और आप मानलो किसी बड़िया से राज्य के राजा हो जहाँ पर उस जमाने में एक बीवी नहीं होती थी सौसो बीवी अभी होती थी कुछ राजाओ की अब आप मेरे से सवाल पूछ रहे हो तो मैं कहूँगा आने दो थौट एक बीवी और मढ़ जाएगी एक सो एक हो जाएगी बीवी को भी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि सौसाइटी ही ऐसी है बट अगर आज के टाइम में आप यहां पर रह रहे हो और जिस तरह के background से आप हो जिस तरह का आपका culture है जिस तरह की society है उसके अपने कुछ norms है उसका break करोगे उसके अपने consequences है वो हमको नहीं चाहिए मतलब क्या consequences हैं कि society आपको boycott कर देगी आपके ओपर थपा लग जाएगा यह घटिया इंसान है यह बुरा इंसान है इसने धोका दिया है divorce हो जाएगा बच्चे इज़त नहीं करेंगे तो हमें वो नहीं चाहिए इस वज़े से आप रुक रहे हो मतलब किसकी वज़े से रुक रहे हो डर की वज़े से रुक रहे हो अगर कोई डर ना हो तो आप पागल हो जाओगे जो आप थाइलेंड में जागर के हो जाते हो तो आप असली में क्या हो जो यहां पर आप दिखा रहे हो सब को बोल रहे हो कि भाई मेरे को ऐसे कोई थौट नहीं आते हैं क्योंकि अगर आपने बोल दिया कि मेरे को ऐसे थौट आते हैं और उसने भी आपको बोल दिया कि मेरे भी माइंड में ऐसे थौट आते हैं तब तो बवाल हो जाएगा तो सब एक दूसरे को जूड बोलते हैं कि नहीं मेरे mind में ऐसे कोई thought नहीं आते है तो मारे लावा अरे ना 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 तो ये thoughts आना natural है तो अगर कोई आपको आकर बोल रहा है ना कि ऐसे thoughts आने आपके mind में बंद हो जाएंगा अगर इस तरह की meditation करोगे लेकिन उसके लिए तुम्हें साथ दिन के लिए मेरे पासाना पड़ेगा और पच्छिस जार रुपे देने पड़ेंगे तो समझ जाओ, वो मजे ले रहा है आपसे तो ऐसे चक्रों में मत फसो कुछ भी कर लो, कहीं भी चले जाओ तो आप नहीं रोक सकते, जैसे आँख खोलते हो दिखता है तो अगर ब्रीन है तो थौट आएंगे और थौट कैसे आएंगे, हर तरह के आएंगे अच्छे से अच्छे जिसको आप बोलते हो सुसाइटी के पॉरे से बुरे मैंने जोर दिया है बुरे से बुरे पर अगर आपने ध्यान से सुनाओ तो मतलब इतने बुरे है कि अगर वो थौट जो आपके माइड में सुबसे राब तक चलते हैं सिर्फ 24 घंटे के लिए वो ब्रॉडकास्ट हो जाएं नाशनल टेलिविजन पर उसके बात जो मज़ा आएगा या वो इनसान जो आपको इस तरह की बाते कर रहा है उसके खुद की जो थौट्स हैं उसको ब्रॉडकास्ट कर दो आने वाले टाइम में नियूरलिंक आ जाएगा तो यहाँ पर उसके एक चिप लगाओ और दिखाओ ज़रा अंदर चल क्या रहा है तब देखते हैं क्या चल रहा है भाई बड़ा सिंपल है आँख खोलोगे तो दिखेगा कुछ भी अच्छा दिखने से बुरा दिखने से आँखों पर कोई फर्क पड़ता है ऐसे ही कोई अच्छा थौट आता है बुरा थौट आता है उससे आपकी ब्रेन पर फर्क नहीं पड़ता है तो ये आईदर और के चक्रों से बाहर निकलाओ ये बहुत बड़ी गड़बढ़ है हम सब की हम लाइफ को ना हमेशा fragmented way में देखते हैं मतलब लाइफ को इस तरी कैसे देखते हैं कि जो मैं सोच रहा हूँ ना ऐसा होना चाहिए सामने अल्ला इंसान ऐसे करना चाहिए मैं ऐसे होना चाहिए मेरी light में ये होना चाहिए अरे वो हो तो जाता है लेकिन उसके साथ में और बहुत कुछ मिलता है जो मिलता है उसके भी अपने प्लस माइनस होते है यानि हमको एक गलत चाहिम होती है कि अच्छा गर इस इंसान को मैंने छोड़ दिया उस इंसान के साथ रिलेशन में आ गया तो कुछ बहुत अच्छा हो जाएगा अच्छा नहीं होगा यहां भी कुछ अच्छा हो रहा है बुरा हो रहा है वहां भी कुछ अच्छा होगा बुरा होगा सिंपल है कुछ exceptional cases ऐसे होते हैं जहां पर life toxic हो रही होती है किसी इंसान की वज़े से या किसी situation की वज़े से वहां से बाहर निकलना जरूरी होता है मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं बात कर रहा हूँ जहां पे जो आपका सवाल भी था कि लाइफ ठीक ठाक चल रही है मतलब जौब अच्छी है मालो मैरेज लाइफ भी अच्छी है सब कुछ सही चल रहा है फिर भी mind में तरह तरह के विचार आते रहते हैं रह रहे हैं दिल्ली में सोच रहे हैं गोआ के बारे में तो अब क्या है कि अगर आप ये बोलते हो कि ऐसा कैसे ना हो तो मेरा जवाब है ऐसा होई नहीं सकता कि ऐसा ना हो तो आपकी एक problem तो solve हुई है कि मतलब अगर आप यह expect कर रहे हो कि आप metro में जा रहे हो और आपकी इदर उदर नजर पड़ी और जो भी आपके mind में attractive की definition है उससे मिलता जुलता कोई इंसान male या female whatever वो आपके सामने है और आप यह expect कर रहे हो कि अंदर कोई thought ना आए कोई feeling ना आए तो यह बिल्कुल ऐसा है कहना कि मैंने किसी इंसान को देखा लेकिन देख करके उसका नाम मेरे mind में ना आए कैसा हो सकता है आप मुझे अभी देख रहे हो अचा मुझे देखो लेकिन मेरे नाम आपके mind में नहीं आना चाहिए क्या यह possible है not possible ऐसे ही जो आपके desires है और fears है उससे related कुछ भी होता है आपकी life में तो वो desire or fear trigger हो जाते है तो theoretically इसका क्या solution है कि desire or fear पूरी तरह से खत्म हो जाए वो किसी के नहीं होते है बदलते रहते है ध्यान से अगर आप देखोगे वो लोग जो कहते हैं कि आपके desires खतम हो जाए उनके खुद के desires भड़े पड़े है वो पूरा अपना desire के उपर lecture देंगे तीन घंटे का उसके बाद में कहेंगे कि जाते वक्त ना अरे उसके अलगतरे के desire है आपके अलगतरे के desire है तो अगर इसको manage करना है तो उसका best solution क्या है देखना ध्यान से समझदा अगर actual में manage करना है अब manage करने की ज़रवत क्या है यह जो short term attractions है pleasures है यह जो thoughts आते हैं अगर मैंने इसके वेस पे act किया thoughts आना problem नहीं है बट अगर मैंने act किया तो बहुत बड़ी गरबर हो जाएगी इसका तरीका क्या है अपने mind में इस तरह की information feed करो इस तरह की thoughts feed करो कि आपका ध्यान कहीं और लग जाए मतलब अगर ध्यान को आप खुला छोड़ दो ध्यान कहीं ना लगे तो कहां जाएगा जो भी कुछ body से related हो रहा है ध्यान वहाँ चला जाएगा भूक लग रहे तो वहाँ चला जाएगा प्यास लग रहे तो वहाँ चला जाएगा कभी note किया है संडे के दिन जब घर पे बैटे होते हो क्या होता है आज क्या बन रहा है आज शाम को वहाँ चलेंगे मंडे को तो ऐसा नहीं होता मंडे को तो जो भी मिले घांस पूस खा लेते हो चुपचाप संडे को पूरा दिन क्या थोट चलता है खाने में क्या है खाने में क्या है देख रहे हो क्या हो रहा है जैसी आप खाली हुए खाने पीने के थोट साने लगते है या फिर आज रात को दोचल लगाएंगे whatever it is, Saturday रात को जैसे कुछ लोग के साथ में होता है या अगले दिन तो सुबह आराम से उटना है आज पूरी रात पाटी करेंगे तो जैसी खाली होए क्या थोट साए यही सब कहते है ना खाली दिमाग शेतान का घर यहीं पर जाएगा और कहा जाएगा तो इसका मतलब क्या है माइन में जो थोट्स है वो ऐसे रखो जो पहले तो इस वक्त करना जरूरी है यानि कि पैसा एक पर्टिकुलर लेवल तक तो आपका दिमाग पैसे में जब रहेगा तो फालतू की चीज़ों में कम से कम जाएगा अब जब आप पैसा कमा लेते हो यानि सक्सेस आपको मिल जाती है अब पैसे की टेंशन नहीं है यह जो स्टेज है यह सबसे ज़्यादा खतराक होती है तो कि अब आप खाली हो गए जब तक पैसा नहीं कमाया तब तक तो फिर भी एक गोल है मुझे पैसा चाहिए अपने परिवार के लिए अपने लिए इस के लिए उस के लिए पैसा कमा लिया एक घर आपके रहने के लिए हो गया एक घर आपने और इंवेस्मेंट के लिए ले लिया थोड़ा बात पैसा यहां भी लगा दिया अब वो पैसा बार बार आपको दिख रहा है अब दिमाग चल रहा है कि इस पैसे को खर्चो कैसे अब खर्चने के क्या तरीके हैं आपके पास में सारे उल्टे सीदे हैं तो जब खाली हो जाओ तब spirituality के रास्ते पर आजाओ यानि एक्चुल में समझो भक्ती क्या होती है आत्मग्यान क्या होता है spirituality क्या होती है रियल वो नहीं जो लोग दिखा रहे हैं मतलब किसी ऐसी जगे पर अपना ध्यान लगा लो किसी ऐसी जगे पर बिजी हो जाओ कि उसी से related thoughts आएं और वो आपको फसाई नहीं और वो भी बहुत समझदारी से ये बात मैं अगेन जोर दे करके बोल रहा हूँ क्योंकि दुनिया में इतने लोग बैटे हैं तरह तरह के जिनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी लाइब बढ़िया होती है बेकार होती है उन्हें सिर्फ अपने से मतलब है उनका अपना एक प्रोपागेंडा है उसको उनको फैलाना है पुरी दुनिया में तो मैं क्या कह रहा हूँ जो भी करोगे spirituality से related वो अपने आप में एक नया trap नहीं बन जाना चाहिए बहुत लोग है मैंने देखा उनके घर में इसी की वह से लडाई हो रही है यानि क्या कि किसी उल्टे सीधे spiritual गुरू के चक्कर में आप फस गए अब वो आपको कुछ भी उल्टे सीधी पठी पढ़ा रहा है और आपका और आपकी wife का relation और खराब हो रहा है आपको अपने घर में मनी न ही लग रहा है आपका मन कर रहा है बस उस गुरू जी के पास में जा करके बैठे रहो और गुरू जी को बोल रहो मिरे को यहीं को यह काम देते course तो समझ जाओ अब आप बुरे तरीके से फस गये हो जो गुरू असली होगा गुरू मतलब वो जो आपको अंधेरे से रोशनी की तरफ ले जाए यही गुरू का मतलब है और वो भो ही ले जा सकता है जो खुद निकला है जो खुद पहुचा है रोशनी की तरह जो खुद अभी अंधेरे में है यानि खुद फसा हुआ है अपनी ही एक race में, हार एक के अपनी अलग-अलग race है, जो खुद कहीं फसा हुआ है, वो आपको कहां भार निकालेगा, जो खुद अंदेरे में है, वो आपको क्या रोशनी की बाते करेगा, वो तो आपको और अंदकार में ले जाएगा, तो जब spirituality के रास्ते पे आओ, तो व spiritual part ठीक है, अगर वो odd disturb हो रही है, कोई इंसान है जो frustrated है, बुखलाया हुआ है, अपनी जिन्दगी में खुदी परिशान है, और उसको आप सुनते चले जा रहे हो, तो वो सारी frustration आपके अंदर आ रही है, अब वो कहीं बाहर निकल रही है, लड़ाई शगड़े और भढ़ कर रही है, confusion और भढ़ रहा है, कि आप ये करे या वो करे, तो समझ जाओ आप गलत ट्रैक पर चले गए हो, तो वापिस से ट्रैक चेंज कर लो, ठीक ट्रैक पर आजाओ,